हेलो और नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका The Cinema Cult में। दोस्तों लगता है मेरी पिछली वीडियो पर उस विच का श्राप लग गया है, क्योंकि मेरी Fear Street के फर्स्ट पार्ट पर कॉपीराइट आ गया है, जिस वजह से मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज्यादा जरूरत है। मैं आपके कमेंट्स पढ़ता हूं और उससे पता चलता है कि आपको मेरी वीडियोस बहुत पसंद है, तो प्लीज़ दोस्तों अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करो, क्योंकि उससे थोड़ी रीच बढ़ती है जिससे मुझे बहुत हेल्प हो सकती है। तो प्लीज़ मैं ज़बरदस्ती तो नहीं कर रहा, पर अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करो। अब बैक टू द मूवी. आज मैं एक्सप्लेन करूंगा Fear Street Part 2 1978 को, जो कि एक हॉरर थ्रिलर जॉनरे की मूवी है। IMDb पे इसे मिले है 6.8 आउट ऑफ 10 स्टार्स और इसका मेटाक्रिटिक स्कोर है 61%। सड़े हुए टमाटर पर यह है 89% fresh with 88% audience score. So अब बिना किसी देरी किए रोल द इंट्रो. मूवी शुरू होती है सी बर्मन के घर को दिखाते हुए, जहां हम देखते हैं कि उसका घर घर नहीं बल्कि किसी घड़ी की दुकान लग रही थी, क्योंकि उसके पूरे घर में घड़ियां ही घड़ियां थी। वहीं सी बर्मन अपने घर का एक एक दरवाजा और खिड़की बंद करती है, जिसका मतलब शायद अभी भी उसे उन किलर्स के दर्शन होते रहते हैं। पर दरवाजा और खिड़की बंद करते वक्त गलती से वो एक खिड़की बंद करना भूल जाती है। तभी थोड़ी देर बाद जब सी बर्मन अपने कुत्ते को ताना मारते हुए खाना खिला रही होती है, कोई जोर जोर से उसके घर का दरवाजा बजाने लगता है, जिसे सुनकर वो एक दीवार के पीछे छुप जाती है। और हम देखते हैं कि कोई टॉर्च मार के उसके घर के अंदर झांक रहा होता है और फिर वो पर्सन उसी खुली खिड़की से अंदर आता है। तो सी बर्मन उसे पकड़ लेती है और मारने ही वाली होती है कि तभी वो पर्सन कहती है मैंने आपको फोन किया था, और वो डीना थी। फिर डीना सी बर्मन को सैम दिखाती है जो कि पोजेस थी। सैम को देखते ही सी बर्मन उसे कहती है कि मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकती, ये पिसड़ गई है, इसे यहाँ से ले जाओ और तुम भी यहाँ से भाग जाओ, और अगर तुम्हें उस डायन से बचना है तो जितना दूर हो सके और जितना फास्ट हो सके भागो। पर डीना कहती है कि वो सैम से प्यार करती है और उसे ऐसे छोड़ के नहीं जा सकती। आप उस मैसेकर में बची थी और एक आप ही है जो हमारी मदद कर सकती है, क्योंकि आपको ही उस डायन के बारे में सब पता है। तो सी बर्मन मान जाती है और उन्हें अपनी 1978 की कैंप नाइटविंग की कहानी सुनाती है और मूवी फ्लैशबैक में जाती है, जहां हम एक जिगी नाम की लड़की को किसी से बच के भागते हुए देखते हैं। वो भाग ही रही होती है कि तभी सामने से एक लड़का उसके थोबड़े पे पंच मार के उसे नीचे गिरा देता है। और फिर एक शीला नाम की लड़की और उसके कुछ बदमाश दोस्त जो कि जिगी से नफरत करते और उसे उस डायन सेरा फियर्स के नाम से चिढ़ाते थे, उसे पकड़कर उसी पेड़ के पास ले जाते हैं जहां सेरा फियर्स को फांसी दी गई थी। वो कमीने बच्चे जिगी के हाथ बांधकर उसे उसी पेड़ से टांग देते हैं और शीला जिगी के हाथ को लाइटर से जलाने लगती है कि तभी वहां निक जो कि जिगी को पसंद करता था और कर्ट जो कि सनीवेल टीम का कैप्टन होता है वो वहां आते हैं, जिसमें कर्ट जिगी को ही खरी खोटी सुनाता है। अब मैं आपको बता दूं कि वो कर्ट शीला और उसके बदमाश दोस्त जिगी से इसीलिए नफरत करते थे क्योंकि वो शेडी साइड में रहती थी और शेडी साइड की टीम में थी, और आपको तो पता है कि सनीवेल और शेडी साइड में कितना प्यार है। फिर उनकी बहस होने के बाद जिगी निक के साथ वहां से चली जाती है। एंड दोस्तों ये निक वही यंग पुलिस शेरिफ है जिसे हमने फर्स्ट पार्ट में देखा था।
वो जिगी को उनकी कैंप के डॉक्टर लेन के पास जाने बोलता है, पर जिगी गुस्से में निक को ही खरी खोटी सुना के वहां से चली जाती है। वहीं हमें कैंप के आउट हाउस बोले तो टॉयलेट को साफ करते हुए टॉमी और सिंडी बर्मन यानी जिगी की बहन दिखाई जाती है, जो कि टॉयलेट पे लगे रेड मॉस या काई को साफ कर रहे थे, जो कि हटने का नाम ही नहीं ले रहा था। तो वो अपने दो और साथी अर्नी और एलिस को बुलाने जाती है, जो कि एक नंबर के चरसी और नशेड़ी थे, पर वो दोनों टॉयलेट साफ करने से मना कर देते हैं। सिंडी बाहर निकली होती है कि तभी वहां कर्ट आता है और वो सिंडी को जिगी के बारे में चुगली करता है। वहीं जिगी नर्स लेन के पास अपनी चोट के लिए दवाई लेने जाती है, पर नर्स लेन वहां नहीं होती और उनके डेस्क पर जिगी को एक डायरी मिलती है जिसमें उस डायन का निशान था और साथ ही रूबी लेन की एक फोटो। तभी वहां नर्स लेन आती है और वो जिगी की ड्रेसिंग करते हुए उसे अपनी बेटी रूबी लेन के बारे में बताती है कि वो एक सिंगर बनना चाहती थी, फिर पता नहीं उसे एक दिन क्या हो गया और उसने अपने दोस्तों को मार दिया। ये बोलते बोलते वो जिगी की पट्टी बहुत ही टाइट बांधने लगती है, जिस पर जिगी उन्हें पट्टी ढीली करने के लिए कहती है। तभी वहां सिंडी आकर जिगी को ले जाती है। रास्ते में जिगी सिंडी को रूबी लेन और उस विच के बारे में बताती है और कहती है कि मिस लेन उसकी वजह से बहुत ही अपसेट है और साथ ही ये भी कि शेडी साइड पर उस डायन का श्राप है। पर सिंडी इन बातों पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करती थी और वो जिगी को उसकी बकवास बंद करने को कहती है, जिसपे सिंडी और जिगी की बहस हो जाती है और फिर सिंडी मेस हॉल की सफाई के लिए चली जाती है और जिगी अपने काम पर। पर अब मैं आपको बता दूं कि इन दोनों बहनों का एक पास्ट है जिसमें उनका बाप किसी और लड़की के साथ भाग गया था, जिस वजह से उनकी माँ दारूड़ी बन गई और जिस वजह से इन बहनों में भी दूरियां आ गई थी। बट खैर, मेस हॉल में सिंडी और टॉमी बात कर रहे होते हैं कि तभी वहां नर्स लेन आती है और वो टॉमी से कहती है कि मैं तुम्हें नहीं बचा सकती क्योंकि मैंने तुम्हारा नाम उस पत्थर पर देखा, इसलिए आज रात या तो ऐसे या वैसे तुम्हारा मरना पक्का है। और ये बोलते ही वो एक चाकू के साथ टॉमी पर झपट पड़ती है और उसे मारने की कोशिश करती है, पर टॉमी कैसे तो खुद को बचाता है, पर उस चक्कर में लेन का सर टेबल पर लगता है और वो वहीं बेहोश हो जाती है। फिर पुलिस वहां आती है और वो लेन को एम्बुलेंस में ले जाती है और एक पुलिस वाला सिंडी और टॉमी से उनका बयान ले रहा होता है कि क्या नर्स लेन की उसके साथ कोई दुश्मनी थी। तो टॉमी बोलता है अरे मैंने शायद ही कभी उस लेडी से बात की हो, पता नहीं उसे अचानक से क्या हो गया। सिंडी पूछती है पर यह चीज बहुत ही अजीब है, वो आखिर ऐसा क्यों करेगी? जिस पर वो पुलिस वाला बोलता है फिर तो शायद वो भी अपनी बेटी की तरह साइको होगी। फिर सभी को रात को होने वाले कलर वॉर के बारे में बताया जाता है, जहां सनी वेल्स का कैप्टन अपनी टीम को अच्छे से चीयर करता है और शेडी साइड का कैप्टन टॉमी कुछ भी नहीं बोलता। जिसके बाद सिंडी जिगी के पास लेन के बारे में पूछने जाती है कि लेन इतना अजीब बिहेव क्यों कर रही थी। तभी उन दोनों में फिर से अपने पेरेंट्स को लेकर लड़ाई हो जाती है और गुस्से में सिंडी जिगी को मॉन्स्टर कहती है। तो जिगी कहती है thank you, अब तुमने भी बोल दिया। और वो अपना रूम खोलकर सिंडी को दिखाती है जिसमें शीला और उसके लफंगे दोस्तों ने पेंट से मॉन्स्टर और विच लिखा हुआ था। फिर सभी बच्चे इकट्ठा होते हैं क्योंकि कलर वॉर गेम शुरू होने वाला था और टॉमी एक बच्चे को अपनी टीम का झंडा देकर रूल समझा ही रहा होता है कि तभी उसे कुछ होने लगता है और उसे भी ऐसा लगता है कि कोई औरत उसे उसके नाम से पुकार रही है। एंड दोस्तों, अगर आपने फर्स्ट पार्ट देखा है तो आपको भली भांति पता है कि कौन टॉमी का नाम पुकार रही थी। तभी सिंडी आकर टॉमी को आवाज देती है तो टॉमी फिर से नॉर्मल हो जाता है। फिर वो दोनों लेन के ऑफिस में जाते हैं क्योंकि सिंडी को यकीन था कि लेन जरूर कोई सस्ते नशे कर रही थी और उसी वजह से उसने टॉमी पर हमला किया।
ऑफिस में सिंडी को कुछ पिल्स मिलती है और उसका शक यकीन में बदल जाता है। टॉमी को लेन की डायरी मिलती है और सिंडी और टॉमी उसे पढ़ ही रहे होते हैं कि तभी वहां एलिस और अर्नी आते हैं और उनसे वो डायरी ले लेते हैं। एलिस को मजाक मस्ती में डायरी के अंदर एक मैप मिलता है जिसमें कैंप साइट था और उसके अंदर बहुत सारी जगहों पे क्रॉस के निशान भी थे। तो एलिस और अर्नी अपने इंजॉयमेंट के लिए मैप के रास्ते पे निकल जाते हैं और ऊपर से वो चर्सी भी थे तो उन्हें ये भी लगता है कि शायद नर्स लेन ने वहां अपना कोई माल छुपाया हो। रास्ते में टॉमी की हालत खराब हो जाती है तो सिंडी उससे पूछती है कि तुम्हें क्या हुआ। तभी एलिस के चिल्लाने की आवाज आती है। जब वो वहां जाते हैं तो एलिस एक ग्रेव में गिर गई थी। तो टॉमी कहता है ये ग्रेव तो बिल्कुल उसी जगह है जहां लेन ने मैप पर मार्क किया था, इसका मतलब लेन जरूर यहाँ कुछ ढूंढ रही थी। तो एलिस डायरी में लिखी लाइन पढ़ती है कि विलेज के लोगों को विच का हाथ नहीं मिला था। तो एलिस कहती है लगता है पागल लेन विच का हाथ ढूंढ रही थी ताकि वो उस हाथ को विच की ग्रेव में रख दे और श्राप को खत्म कर दे। तो सिंडी फिर से इन सब बातों को बकवास कहती है। तभी अर्नी हल्का होने जाता है तो उसे वहां डायन का घर दिखता है। फिर वो सब उस घर के अंदर जाते हैं जहां एलिस और अर्नी को ये सब एकदम मजाक लगता है। एलिस को वहां एक और रूम मिलता है जिसमें टॉमी को छोड़कर बाकी सभी चले जाते हैं और दोस्तों अंदर वही डायन का निशान था। सिंडी कहती है ये तो डायरी पर भी बना हुआ है। तो एलिस डायरी का वही पेज खोलकर उसके नीचे की लाइन पढ़ती है जहां ये लिखा था कि सैरा ने शैतान से अपने श्रापित हाथ के बदले हमेशा अमर रहने का सौदा किया था। तो अर्नी कहता है चलो बहुत हुई बकवास, चलो यहाँ से। और वो वापस बाहर वाले रूम में आता है तो देखता है कि टॉमी वहीं सर नीचे करके बैठा था। वो टॉमी को आवाज देता है पर टॉमी कोई जवाब नहीं देता। अंदर सिंडी को बुक शेल्फ के दूसरी तरफ से आवाज आती है तो वहां चेक करने पर उसे एक और रूम मिलता है। तभी एलिस उसे बुलाती है और उसे दीवार पर लिखे नाम दिखाती है और उससे पूछती है कि बताओ ये किसके नाम है। तो एलिस कहती है ये तो शेडी साइड के किलर्स के नाम है। तो एलिस कहती है बिल्कुल सही जवाब, आप जीतती है दस रुपए का नगद इनाम, पर मैं तुम्हें नीचे लिखा हुआ नाम दिखा रही हूँ पागल। और वहां टॉमी का नाम लिखा था। वो दोनों जल्दी से बाहर आते हैं जहां टॉमी उन्हें वहीं बैठा हुआ दिखता है। अर्नी उन्हें कहता है लगता है इसने बहुत तगड़े नशे किए हैं, कब से आवाज लगा रहा हूँ सुन ही नहीं रहा, अगर इसके पास कोई बाबा जी की बूटी थी तो हमारे साथ भी शेयर करता ना। पर तभी टॉमी उठता है और पास ही लटकती हुई कुल्हाड़ी को उठाता है और अचानक भयानक धड़ाधड़ उस कुल्हाड़ी को अर्नी के मुंह पे मारने लगता है और उसके चेहरे को चीर देता है। ये देख पीछे खड़ी सिंडी और एलिस की फटके छत्तीस हो जाती है और यहाँ उस डायन ने टॉमी को भी पोजेस कर लिया था। टॉमी से बचने के लिए वो दोनों वापस उसी रूम में जाते हैं तो टॉमी भी उनके पीछे पीछे आता है। फिर सिंडी और एलिस वो बुक शेल्फ हटाकर टनल के रास्ते से भाग रहे होते हैं कि तभी टॉमी सिंडी का पैर पकड़ लेता है। सिंडी अपना पैर छुड़ाने के लिए टॉमी को इतनी जोर से लात मारती है कि टॉमी सीधा टनल की सीलिंग से टकरा जाता है, जिस वजह से टनल के सारे बड़े बड़े पत्थर वहीं गिर जाते हैं और सिंडी और एलिस दूसरी तरफ आ जाते हैं। पर वहां से वापस जाने का रास्ता ब्लॉक हो गया था। उन्हें लगता है कि टॉमी पत्थरों के नीचे दबकर मर गया होगा, पर तभी उन्हें टॉमी की जोर जोर से सांस लेने की आवाज सुनाई देती है।
और यहाँ हम टॉमी को उस जगह से बाहर निकलकर कैंप की तरफ जाता हुआ देखते हैं। सीन कैंप पर शिफ्ट होता है जहां जिगी को शीला से बदला लेना था, तो निक एक प्लान बनाता है और वो शीला को बेवकूफ बना के कैंप के लेटरिन में बुलवाता है, जहां वो दोनों कॉकरोचों से भरी बाल्टी उस पर गिरा देते हैं और उसे वहीं बंद करके भाग जाते हैं। यहाँ सिंडी उस गुफा से निकलने की कोशिश करती है पर पत्थर भारी थे और उससे हिल भी नहीं रहे थे, तो वो एलिस को हेल्प करने के लिए बोलती है। तो एलिस कहती है कि तुम्हें मदद की क्या जरूरत है, तुम कौन सा किसी डायन की गुफा में फंसी हो। अरे हाँ, डायन जैसी तो कोई चीज ही नहीं होती, और तुम्हारे बॉयफ्रेंड का तो बस आज ऐसे ही लोगों को मारने का मूड कर रहा है, उसे किसी डायन ने थोड़ी ही पोसेस किया है। तो सिंडी गुस्से में एलिस को धक्का देकर कहती है कि तुम दूर रहना मुझसे और मेरे पीछे मत आना, और सिंडी वहां के दूसरे रास्ते से चली जाती है। पर थोड़ी देर बाद एलिस उसके पीछे आ जाती है। सिंडी बोलती है मैंने तुमसे कहा था ना मेरा पीछा मत करना, जिस पर एलिस उसे बताती है कि वो उसके पीछे नहीं आई बल्कि वो एक ही सर्कल में घूम रही है, ये जगह किसी लूप की तरह है। तो सिंडी का ध्यान विच के निशान पर जाता है और उन्हें पता चलता है कि वो सिर्फ निशान नहीं बल्कि एक मैप है इस गुफा का। फिर वो उसी को फॉलो करते हैं। वहीं कैंप में टॉमी एक एक करके सबको मारना शुरू कर देता है और जब सभी को मरे हुए बच्चों की लाश मिलती है तो उन्हें समझ में आ जाता है कि यहाँ कोई किलर है और निक सबको मेस हॉल में जमा होने के लिए कहता है, पर जब कुछ बच्चे मेस हॉल में नहीं आते तो वो उन्हें खुद ढूंढने जाता है। गुफा में एलिस और सिंडी को घूमते घूमते कुछ आवाज आती है और आवाज का पीछा करने पर उन्हें उस गुफा के सेंटर में किसी गंदे एलियन का अंडा मिलता है, जो कि दरअसल उस डायन का दिल था जिसका साइज आप सब देख ही सकते हो, और उस पर ढेर सारी मक्खियां भी घूम रही थी। तभी एलिस को पता नहीं क्या चुल मचती है और वो उस गंदे दिल को हाथ लगाती है और उसे छूते ही एलिस को हर जगह विच के किलर्स के सारे विक्टिम्स दिखते हैं और वो जैसे बौखला सी जाती है और उनसे भागते भागते वो अपना पैर ही तुड़वा लेती है। फिर सिंडी वहां आती है और वो एलिस की टूटी हुई हड्डी जो कि बाहर आ गई थी उसे वापस अंदर डालकर उस पर बैंडेज लगाती है और वो दोनों एक दूसरे से अपने बर्ताव को लेकर माफी भी मांगते हैं। तभी सिंडी का ध्यान गुफा की दीवार पर लगे लाल फंगस पर जाता है और वो समझ जाती है कि वो आउट हाउस के बहुत ही पास है, क्योंकि स्टार्टिंग में जब वो साफ सफाई कर रही थी तब वो लाल फंगस आउट हाउस में ही था। फिर वो उस फंगस को फॉलो करते जाते हैं। वहीं मेस हॉल में शीला के दोस्त जिगी से शीला के बारे में पूछते हैं। तब जिगी को याद आता है कि शीला तो अभी भी लेटरिन में ही बंद है। फिर जिगी आउट हाउस में शीला को छुड़ाने जाती है, पर शीला जिगी को ही मारने लगती है, पर जिगी उसे बिग शो का एक नॉकआउट पंच मार के बेहोश कर देती है। फिर वहां निक का दोस्त गैरी आ जाता है और जिगी से पूछता है कि यहाँ क्या चल रहा है, तो जिगी बोलती है फॉग। तभी उन्हें सिंडी की आवाज आती है और जिगी के टॉयलेट को चेक करने पर उसे उस होल में से नीचे एलिस और सिंडी दिखाई देते हैं। फिर जिगी और गैरी मिलकर एक बाल्टी को रस्सी बांध के एलिस को ऊपर ही खींच रहे होते हैं कि अचानक से वहां टॉमी आ जाता है और वो कुल्हाड़ी से सीधा गैरी की मुंडी ही उड़ा देता है और गैरी सीधा एलिस के साथ नीचे जाके गिरता है। टॉमी जिगी को भी मारने की कोशिश करता है पर जिगी वहां से बचकर भाग जाती है और भागते भागते उसे निक मिलता है। फिर वो निक को बताती है कि वो किलर और कोई नहीं बल्कि टॉमी है और वो यहीं आ रहा है। तो टॉमी से बचने के लिए वो लोग जूलॉजी हॉल में छुपते हैं, पर अपना शाना टॉमी वहां भी आ जाता है। वो जिगी को पकड़ लेता है और उसे मारने ही वाला होता है कि निक बीच में आ जाता है और टॉमी की कुल्हाड़ी निक के पैर पे लग जाती है। निक जिगी को भागने के लिए कहता है और जिगी वैसा ही करती है।
और टॉमी जिगी के पीछे भागता है। वहीं बाकी के सभी बच्चे जिगी के सामने बस में भाग जाते हैं, पर जिगी वहीं रुकती है क्योंकि उसकी बहन वहीं थी। फिर सीन सिंडी और एलिस पर शिफ्ट होती है, जहां एलिस अब चलने की हालत में नहीं होती। वो मैप चेक करती है तो उन्हें बाहर निकलने का एक और रास्ता दिखता है जो कि मेस हॉल में जाके खुलता था। तो एलिस सिंडी को कहती है कि जाओ अपनी बहन को बचाओ। और सिंडी के जाने के बाद एलिस वहीं साइड में एक फंगस लगे पत्थर का सहारा लेकर बैठती है। तभी उसके नाक से खून आने लगता है और उसके दिमाग में एक लाइन आती है और वो डायरी खोलती है जहां एक जगह पे ये लिखा था कि तुम्हारे नाक से खून तभी निकलेगा जब विच तुम्हारे आसपास होगी। फिर वो एक और लाइन पढ़ती है जहां ये लिखा था कि उसने अपना हाथ एक शैतान के पत्थर के नीचे गाड़ दिया था और दोस्तों वो उसी स्टोन के पास बैठी थी। सीन जिगी पर शिफ्ट होती है जो टॉमी से बचकर मेस हॉल में आती है और वहां वो स्पीकर पर गाना चला देती है ताकि टॉमी उसकी आवाज न सुन ले। और वो एक चाकू लेकर स्टोर रूम में छुप जाती है जहां टॉमी भी आ जाता है। वहीं दूसरी तरफ सिंडी भी मेस हॉल के नीचे पहुंच जाती है, पर वहां जाली होने के कारण वो वहीं फंस जाती है। स्टोर रूम में जिगी धीरे धीरे टॉमी को मारने के लिए उसकी तरफ बढ़ी रही होती है कि तभी म्यूजिक बंद हो जाता है और टॉमी जिगी के पैरों की आवाज सुन लेता है। वो जैसे ही पीछे मुड़ता है अपनी जिगी उसके सीने में चाकू घुसा देती है, पर टॉमी को उससे कुछ भी नहीं होता और वो उल्टा जिगी का ही गला पकड़कर दबाने लगता है। जिगी का दम निकलने ही वाला होता है कि वो एक पास पड़ी बोरी टॉमी के मुंह पर डालकर टॉमी को धक्का देकर वहां से भाग जाती है और यहीं से टॉमी भैया को एक हॉरिफाइंग लुक मिलता है और वहीं जन्म होता है द नाइट विंग किलर का। टॉमी जिगी को मारने बाहर आता है कि तभी वहां सिंडी आकर टॉमी के सीने में चाकू मार मार कर उसे जान से मार देती है। वो अपनी बहन से बातें ही कर रही होती है कि वहां एलिस भी आ जाती है और उन्हें विच का हाथ दिखाती है और कहती है कि अब बस हमें इस हाथ को विच के बॉडी से जोड़ना है और उस डायन का श्राप हमेशा के लिए खत्म। जिगी उस हाथ को छूती है कि तभी उसके नाक से खून निकलता है और वो सीधा उस विच के हाथ पर गिरता है और उसे भी वही इल्यूजन्स आते हैं जो फर्स्ट पार्ट में सैम को आए थे। फिर सिंडी उसे बुलाती है जिससे वो नॉर्मल हो जाती है। फिर ये उस पेड़ जिस पर विच को लटकाया था वहीं जाने लगते हैं कि तभी टॉमी फिर से उड़ जाता है और एलिस को जान से मार देता है। तो सिंडी गुस्से में पास पड़ा फावड़ा टॉमी के गले में घुसाकर उसका सर उसके धड़ से अलग कर देती है और वो सीधा उस पेड़ के नीचे पहुंचते हैं। पर भाई साहब, उस डायन ने अपने सारे किलर्स को इनका गेम बजाने के लिए वहां भेज दिया था। तो सिंडी और जिगी जल्दी जल्दी पेड़ के नीचे गड्ढा करते हैं, पर वहां उन्हें एक पत्थर मिलता है जिस पर यह लिखा था कि विच हमेशा जिंदा रहेगी। सिंडी जिगी को भागने के लिए कहती है, पर बहुत देर हो चुकी थी। उन किलर्स ने उन्हें हर जगह से घेर लिया था और वो किलर्स उन दोनों को बड़ी ही बेरहमी से मारते हैं। यहाँ एक किलर जिगी के पेट और किडनी में चाकू घुसाने लगता है तो दूसरी तरफ टॉमी सिंडी के सीने में 10-15 बार कुल्हाड़ी घुसाता है और उनके मरते ही सब कुछ नॉर्मल हो जाता है। फिर वहां निक आता है जो जिगी को सीपीआर देकर जिंदा कर देता है। तभी सीन प्रेजेंट में शिफ्ट होती है जहां जॉश सी बर्मन से पूछता है तो आप जिगी हैं। फिर हमें दिखाया जाता है कि जब पुलिस जिगी से उसका नाम पूछती है तो निक ने पुलिस वालों को जिगी का नाम क्रिस्टीन बर्मन बताया था, पर उसने जिगी पर कभी यकीन नहीं किया क्योंकि अगर यकीन करता तो आगे जाके शेरिफ कैसे बनता। और तब से आज तक जिगी ने निक से बात नहीं की और सी बर्मन की स्टोरी यहीं खत्म हो जाती है। तो डीना कहती है हमें उस डायन की कब्र मिल गई है, हमें सिर्फ अब उसका हाथ चाहिए, वो कहाँ है?
सीन शेडी साइड मॉल पर शिफ्ट होती है और हम देखते हैं कि जिस पेड़ के पास बने गड्ढे में उस दिन उस डायन का हाथ गिरा था वो पेड़ अब शेडी साइड मॉल के अंदर था। डीना वहां जाकर विच का हाथ निकालती है और दूसरी तरफ सीबरमन पुलिस स्टेशन में कॉल करके कहती है कि वो शेरिफ निक से बात करना चाहती है। यहाँ डीना और जॉश विच की ग्रेव पर जाते हैं, जहां डीना जॉश को कार में ही रुकने बोलती है और खुद उस विच का हाथ उसकी बॉडी के साथ रखने जाती है और उसके हाथ को बॉडी के साथ रखते ही डीना को भी हेलुसिनेशंस आते हैं, जिसके बाद वो खुद को जैसे किसी और के बॉडी में पाती है और तभी पीछे से कोई उसे आवाज देता है, सैरा फियर, और मूवी यहीं खत्म हो जाती है। एंड इसका थर्ड पार्ट सैरा फियर्स के ओरिजिन पर ही बेस्ड होने वाला है कि जिस डायन की वजह से इतना सब कुछ हुआ, आखिर उस डायन की स्टोरी क्या है और ये श्राप खत्म हुआ है या नहीं, ये हमें थर्ड पार्ट में ही पता चलेगा। तो इसी के साथ ये था मेरा Fear Street Part 2 1978 का कंप्लीट एक्सप्लेनेशन विद डिटेल्स, और मुझे उम्मीद है कि आपको ये पार्ट भी जरूर पसंद आया होगा। अब हमेशा की तरह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दो, आपको एक्सप्लेनेशन कैसा लगा ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ ही बेल नोटिफिकेशन आइकन भी दबा दो ताकि जैसे ही मेरे चैनल पर इसका थर्ड पार्ट का एक्सप्लेनेशन आए तो आपको सबसे पहले पता चले। तो इसी के साथ मिलता हूं मैं आपसे अगली वीडियो में, और तब तक के लिए स्टे विद द कल्ट।